हेलो एवरीवन, आज है 12 फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे अदानी टोटल गैस के बारे में। देखिए, अदानी और टोटल एनर्जी का एक जॉइंट कॉम्बिनेशन है ये, और देखा जाए तो एक हज़ार दो सौ साठ रुपये के आसपास ये शेयर अभी ट्रेड कर रहा है। तीन हज़ार रुपये से भी ऊपर चला गया था ये शेयर, वहां से जो टूटना शुरू हुआ है, जो टूटना शुरू हुआ है कि ये रुक ही नहीं रहा है। देखिए, अदानी ग्रीन हो और गैस हो, इनमें सबसे ज़्यादा परसेंटेज वाइज गिरावट आई है। इवन अदानी एंटरप्राइज में भी आई है, लेकिन बीच में वो रिकवर करता नजर आया। लेकिन यहाँ पर तो ये कहीं पर भी रिकवर कर ही नहीं रहा है, हर रोज़ ये टूट रहा है Adani Gas का शेयर। और हालांकि सबसे ज़्यादा महंगा Adani Gas ही था, क्योंकि सबसे बड़े हाई पी के ऊपर यही ट्रेड कर रहा था, और काफ़ी ज़्यादा जो चर्चा हुई भी थी वो इसको लेकर ही थी कि भैया डेफिनेटली कोई उतने खास अच्छे वैल्यूएशन के ऊपर था नहीं है। वीडियो में बातचीत करेंगे कि अभी चल क्या रहा है, प्लान्स क्या है, इसका खरीदारी के मौके बन भी रहे हैं कि नहीं, और बनेंगे तो कहां पर बनेंगे। वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो एक हज़ार दो सौ साठ रुपये का शेयर पिछले एक महीने में अगर आप देखोगे तो सबसे ज़्यादा भयंकर गिरावट यहीं पर आई है, पैंसठ प्रतिशत तक टूटा है। शुरू शुरू में तो ये बीस बीस परसेंट तक टूट रहा था, दस दस परसेंट तक टूटता रहा, लेकिन बाद में अभी पाँच परसेंट की लोअर सर्किट लग रही, क्योंकि यहाँ पर कैप लगाया गया पाँच परसेंट का। तो अगर आप देखोगे तो चार हज़ार रुपये का शेयर था ये, तीन हज़ार नौ सौ अट्ठारह रुपये के आसपास, मतलब चार हज़ार मान लो, तो वहां से टूट कर आया है। अगर आप ग्राफ देखो तो भैया बिल्कुल नीचे की तरफ जाता नजर आया, बिल्कुल नीचे की तरफ। अगर हम बात करें पिछले एक साल में, तो पिछले एक साल में अदानी टोटल गैस का जो शेयर है वो तीस प्रतिशत तक टूट चुका है। एक साल के सबसे लोवेस्ट प्राइस पर है ये। आप देखो, इससे पहले भी जब तेजी आई थी, गिरावट आई थी, तेजी आई, गिरावट आई, तेजी आई, लेकिन ये सबसे बड़ी गिरावट है। अगर हम पिछले तीन सालों की बात करें तो पिछले तीन सालों में अदानी टोटल गैस का जो शेयर है वो अभी भी छः सौ पैंतीस परसेंट का ग्रोथ है। यहाँ पर अस्सी रुपये से बड़ी रफ्तार आई थी। अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो जब भी ये शेयर आपको सौ डेढ़ सौ रुपये के नीचे मिल रहा था, कई सारे वीडियोस थे मेरे कि भैया खरीदारी करो, खरीदारी करो, खरीदारी करो, खरीदारी करो, कई सारे थे। लेकिन जैसे ही ये दो हज़ार पाँच सौ रुपये के ऊपर निकला, मैंने कई सारे वीडियोस बनाए थे, उसके बाद हर बार आते थे मेरे वीडियोस के बेच के निकल जाओ क्योंकि बहुत महंगा हो चुका है ये, और ये इस वैल्यूएशन को जस्टिफाई नहीं कर रहा है। हालांकि दो हज़ार पाँच सौ पर मैंने बेचने की बात करी तो थी, लेकिन उसके बाद ये तीन हज़ार नौ सौ रुपये तक भी जाता हुआ नजर आया। काफ़ी बड़ी रफ्तार वहाँ पर हमें देखने को मिली। मैंने तब भी कहा था कि हर तेज़ी पर बेचने के मौके बनेंगे, ना कि खरीदारी के, तो वो मैंने तब भी कहा था। और अभी अगर आप देखो तो एक झटके में ये टूट रहा है, बिखर रहा है, कहीं पर भी सपोर्ट लेता हुआ नजर नहीं आ रहा है ये।
अदानी टोटल गैस के नतीजे हाल फिलहाल में आए तो नतीजे कोई उतना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं थे। अगर आप देखो तो नेट सेल्स में भले ही 25% का ग्रोथ आपको देखने को मिले, लेकिन अगर आप ईयर ऑन ईयर बेस पे कंपेयर करेंगे वो तो था 1105 करोड़ का ही इनका नेट, इनका रेवेन्यू है। प्रॉफिट है पिछले साल था 880 के आसपास, लेकिन अगर पिछले क्वार्टर की बात करो तब इनका रेवेन्यू थोड़ा ज़्यादा था, 1115 करोड़ का इनका रेवेन्यू था, तो कम हुआ है ये, 1105 करोड़ ही आया है रेवेन्यू इनका इस बार। पिछले साल इसी क्वार्टर में इनका रेवेन्यू 885 करोड़ के आसपास था। अब प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो प्रॉफिट में भी कोई उतना बड़ा जंप नहीं है। अगर आप देखो तो 148 करोड़ का प्रॉफिट हुआ इस बार, जो पिछले क्वार्टर में 139 करोड़ का था, इससे पहले 131 करोड़ का हुआ करता था। मतलब प्रॉफिट में भी कोई उतना बड़ा जंप नहीं आया है, रेवेन्यू में तो गिरावट आई ही है पिछले क्वार्टर के मुकाबले। तो यही एक नेगेटिव पॉइंट है कि जो इनके रिजल्ट्स हैं वो उतने अच्छे नहीं हैं। अदानी पावर के भी कुछ ऐसे ही नतीजे हमें देखने को मिले हैं, काफ़ी ख़राब। अदानी टोटल गैस को लेकर एक बड़ी अपडेट यहाँ पर आई है, हालांकि मैनेजमेंट की काफ़ी पॉजिटिव कमेंट्री है। उनका ये कहना है कि एक्सपेंशन एंड स्पेंडिंग प्लान जो है अदानी टोटल गैस के वो अभी भी इंटैक्ट रहेंगे। कहना यह है कि Adani Total Gas Limited, one of the India's largest distributor of natural gas, said its expansion and spending plans remain unchanged, unchanged amid the crisis. अभी जो देखने को मिले इस क्राइसिस में, लेकिन फिर भी उनके प्लान्स कोई भी चेंज नहीं है। वैसे ही प्लान जो कैपेसिटी से ये लोग बढ़ने वाले थे उसी कैपेसिटी, उसी कैपेसिटी से ये बढ़ते हुए नजर भी आएंगे। एक बड़ी अपडेट यहाँ पर बीच में आई थी कि भाई नॉर्वे का जो, नॉर्वे का जो वेल्थ फंड है उन्होंने भैया अदानी में सारे के सारे शेयर्स बेच दिए यहाँ पर। इसी बीच एक बड़ी खबर भी आई थी कि नॉर्वे का जो वेल्थ फंड है उन्होंने अदानी के सारे के सारे स्टेक्स जो थे वो बेच दिए। काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट था उनका, और उनका एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट जो था वो Adani Gas में भी था। अब देखिए कि उनके पास एंड ऑफ 2022 उनके पास जो स्टेक था अदानी टोटल गैस का वो 83.6 मिलियन डॉलर के वर्थ का स्टेक था। अभी वो सब कुछ बेच चुके हैं, ठीक है, सब कुछ बेच चुके हैं। ऐसे कई सारी अपडेट्स हमें देखने को मिली है कि भैया बेच के निकल गए हैं लोग। Adani Gas की मैं बात करूँ तो लार्ज कैप शेयर ज़रूर है, 1.5 लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, वॉल्यूम बहुत कम है, मुश्किल से 50,000 शेयर ट्रेड हो रहे हैं इसके। तो ये क्राइसिस तो है भैया, अदानी कंपनी में दिक्कत तो है, कंपनी के रिजल्ट्स भी कुछ खास अच्छे नहीं आए हैं। अदानी के बारे में अगर हम बात करें, गैस के बारे में अगर हम बात करें तो सिर्फ 15% लोग ही है जो बेचने की बात करें, वरना हर कोई कह रहा है खरीदारी करो। यहाँ पर इतना ही नहीं, कंपनी को अगर आप देखोगे तो रेवेन्यू इनके बढ़ते हुए नजर आए ज़रूर हमें। पहले रेवेन्यू काफ़ी कम थे, अठारह अठारह से लेकर 21 तक, लेकिन आप ये सोचो कि रेवेन्यू कम थे लेकिन फिर भी शेयर प्राइस में इतनी बड़ी तेज़ी हमें देखने को मिल गई यहाँ पर, क्योंकि 2021 में भी भाग तो रहा था ये। अगर आप देखोगे यहाँ पर तो 2021 में भी ये भाग तो रहा ही था, काफ़ी बड़ी रफ्तार हमें तभी तो देखने को मिली थी यहाँ से। कंपनी में आप देखोगे तो काफ़ी बड़ी रफ्तार इनके रेवेन्यू में भी आई, लेकिन 2022 में, लेकिन उतनी नहीं है कि आप शेयर प्राइस को 10 टाइम्स, 11 टाइम्स, 50 टाइम्स ज़्यादा कंसिडर करने लग जाओ। 1600-1700 करोड़ का रेवेन्यू 3000 करोड़ ही तो हुआ है यहाँ पर। प्रॉफिट भी अगर आप देखोगे तो प्रॉफिट में भी कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। 436 करोड़ का प्रॉफिट तो 2020 में भी था, सिर्फ 500 करोड़ का हुआ है। और यही इश्यू है यहाँ पर। अभी भी जो गिरावट आई है, फिर भी अगर आप देखोगे तो 285 का पी रेशियो अभी भी है, जबकि सेक्टर पी सिर्फ 17 का है। जब ये 4000 रुपये के आसपास ट्रेड करा तो इसका 900 तक का पी था, अभी गिरा है पी और अभी भी 285 का इसका पी रेशियो है। और यही वजह है कि इस वैल्यूएशन को जस्टिफाई नहीं कर पा रहा है। यही वजह है कि सबसे ज़्यादा गिरावट हमें अभी ग्रीन में देखने को मिली है, गैस में देखने को मिल रही है। प्रमोटर के पास 74.80% की होल्डिंग है अदानी और विल्मर, सॉरी ये टोटल एनर्जीज का जॉइंट वेंचर है। म्यूचुअल फंड के पास 0.13% की होल्डिंग है, 5.97 डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, एफआई के पास 17.25% की होल्डिंग है, रिटेल और अदर की मिलाकर 1.86% की होल्डिंग देखने को मिली, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 1.55% की होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं। तो देखिए ओवरऑल मैं अभी के लिए इतना ही कहूँगा अदानी टोटल गैस कि मुझे उतना ज़्यादा भरोसा कॉन्फिडेंस अभी इस कंपनी पे नहीं आ रहा है। और मैंने पहले भी कहा था, ठीक है, कि अगर मुझे खरीदारी करनी होगी तो मैं पोर्ट, अदानी पोर्ट को सबसे पहला प्रेफरेंस दूंगा, उसके बाद अदानी विल्मर है और एंटरप्राइज है। अदानी पावर अभी भी मैं इंतज़ार करूंगा थोड़ी सी और गिरावट का, लेकिन Adani Gas, ग्रीन और ट्रांसमिशन यहाँ पर अभी तक तो मैं नहीं आने वाला हूँ, क्योंकि अभी भी जो इसकी एक्चुअल वैल्यू होनी चाहिए उससे कई ज़्यादा महंगे प्राइस पर ये ट्रेड करता हुआ नज़र भी आ रहा है। तो अदानी ग्रुप दिक्कतें काफ़ी ज़रूर है यहाँ पर, लेकिन डेफिनेटली गिरावट में मौके बनेंगे ज़रूर यहाँ पर, लेकिन Adani Gas में वो नहीं बनेंगे। यहाँ पर और बड़े करेक्शंस की ज़रूरत आपको शायद देखने को मिल सकती है। तो यही कहूँगा, खरीदारी करी है तो भैया अभी तो मौका नहीं मिल रहा है निकलने का, क्योंकि हर रोज़ 5% की गिरावट है, लेकिन फिर भी चाहो तो बने रह सकते हो। लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, तो जल्दबाजी करने की भी यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर थोड़े से और फर्दर करेक्शन का आपको वेट करना चाहिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और अदानी टोटल गैस के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.